इस वीडियो में खराब गैस लाइटर को रिपेयर करने के लिए सिखाने वाला हूं, वो भी कुछ ही मिनटों में। वीडियो के कोई भी पार्ट को मिस मत कीजिएगा, नहीं तो लाइटर लगाने में आपको काफी दिक्कतें आ सकती है। कई बार दोस्तों हमारे घरों में जब भी गैस लाइटर खराब हो जाती है तो उसे हम फेंक देते हैं और उसकी जगह नया गैस लाइटर ले आते हैं। इस वीडियो के माध्यम से आप कोई भी गैस लाइटर को फेंकेंगे नहीं और उसे आप आसानी से घरों में ठीक कर पाएंगे। इसे तीन पार्ट में कवर किए हैं। पहला कि इस लाइटर को आपको खोलना कैसे है, दूसरा इस लाइटर को आपको कैसे ठीक करना है, तीसरा इसे आपको किस तरह से लगाना है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि हमारे आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास एक ख़राब लाइटर पड़ी हुई है जो कि अभी ये वर्क नहीं कर रहा है, तो इसे आज हम ठीक करेंगे। इसे ठीक करने के लिए आपके पास दो चीज़ें होनी चाहिए, एक इस तरह का एक स्क्रू ड्राइवर, दूसरा इस तरह का एक छोटा सा सरेस कागज़। इन दोनों की मदद से आज हम इसे ठीक करेंगे। सबसे पहले इसे खोलना कैसे है वो बताते हैं। तो इसे खोलना बहुत ही आसान है, लगभग सभी लाइटरों में इसी तरह का प्रोसेस होता है। तो इसे सिर्फ इस तरह से आप घुमाएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे बड़े आसानी से ये खुल चुका है। इसके सभी पार्ट्स को अच्छे तरीके से निकाल लेना है, कुछ इस तरह से आपको रख लेना है। और इसके अंदर में एक वाशर लगी हुई है, उसे आप इस तरह से अगर थोड़ा सा ठोकेंगे धीरे धीरे तो ये बाहर आ जाएगा। अगर फिर भी नहीं आता है तब हम स्क्रू ड्राइवर का इस्तेमाल करेंगे। इसे इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा सा इसे आप आगे की ओर ढकेलेंगे तो ये आ, ये जो है बड़े आसानी से निकल जाएगा। देख सकते हैं ये आगे आ चुका है। इसको घुमा घुमा के आपको थोड़ा सा प्रेशर लगाना है, ये आसानी से निकल जाएगा। देख सकते हैं ये आ चुका है। तो इस तरह से सभी पार्ट्स को आपको निकाल लेना है। इसमें अब एक वाशर बची हुई है जो कि इसे भी निकाल लेते हैं। तो ये हो गया खोलने का प्रोसेस। अब हम बताते हैं कि इसे आपको ठीक कैसे करना है। लाइटर में दोस्तों कुछ नहीं होता है, जो भी प्रॉब्लम होती है वो इसके अंदर होती है। तो इसे हमें खोलना है, तो इसे इस तरह से खोल लेना है। इसके अंदर कुछ इस तरह का एक स्टोन निकलेगा, इसे भी साइड रख लेना है। उसके बाद कुछ इस तरह से इसको निकाल लेनी है।
अब इसमें प्रॉब्लम होता क्या है कि इसमें या तो जंग लग जाता है और या तो कार्बन जम जाता है। इन दोनों प्रॉब्लम के कारण ही ये लाइटर हमारा वर्क नहीं करता। तो इसे हम क्या करेंगे, अच्छे तरीके से साफ़ करेंगे। तो साफ़ करने के लिए हम यहाँ सरेस कागज़ का इस्तेमाल करेंगे और इस पर जो है कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से इस पर घिस लेंगे। जो भी कार्बन होगा वो सब हट जाएगा। तो अब यहाँ पे इस तरह से आपको साफ कर लेनी है। तो देख सकते हैं ये अच्छे तरीके से साफ हो चुका है। अब इसे भी क्या करना है, अच्छे से घस ले, घिस लेनी है। तो ये भी हमारा अच्छे से साफ हो चुका है। तो इन दोनों को साफ करने के बाद आपको सभी पार्ट्स को अच्छे से लगा लेना है। अगर आपका लाइटर काफ़ी पुराना है तो आप इसके अंदर कपड़े की मदद से आप साफ कर सकते हैं। तो ये हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अब हम चलिए इस पार्ट को कैसे लगाएंगे वो बताते हैं। तो सबसे पहले इस पार्ट में आपको ये वाला डाल देना है। इसे डालने के बाद अब ये स्टोन आपको इस तरह से डालना है। उसके बाद ये जो पार्ट है अब इसे इसको इस तरह से डालना है। तो ये भाग हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, इस वाशर को पहले अगर टेढ़ा हो गया होगा तो इसे आपको सीधा कर लेना है। तो चलिए हम इसी से सीधा कर लेते हैं। तो ये हमारा लगभग सीधा हो चुका है। अब क्या करना है, इस वाशर को इसमें इस तरह से डाल लेना है। इस पार्ट को आप अच्छे से ध्यान से देखेंगे तभी आप लाइटर अच्छे से लगा पाएंगे। तो इस तरह से आपको लगा देना है। अब क्या करना है, इस तरह से इसमें इसे डाल देना है। उसके बाद ये वाशर क्या करना है, आपको कुछ इस तरह से इसमें लगा लेना है। अब क्या करेंगे, हम इसे इसे अंदर की ओर ढकेल देंगे कुछ इस तरह से। अब क्या करना है हमें, ये वाला पार्ट कुछ इस तरह से आपको लगा देना है। अब क्या करना है हमें, ये देख सकते हैं ये खुला हुआ कुछ इस तरह से है, ये इस तरह से आपको डालना है, देख सकते हैं।
अब हमें क्या करना है, ये वाला पार्ट इस तरह से आपको लगाना है। अब जो है लास्ट जो हमारा ये वाला पार्ट भी कुछ इस तरह से लगा के इसे इस तरह से टाइट कर देना है। तो हमारा लाइटर जो है कंप्लीट जो है सेटअप हो चुका है। अब चलिए हम इसे टेस्ट करते हैं और ये हमारा वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। इस तरह से आप घर पर भी लाइटर को आसानी से ठीक कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो हम गैस चूल्हा से रिलेटेड लाएंगे, तो उस वीडियो को देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।